हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, सब ठीक होंगे, सब ज़बरदस्त होंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि अभी एक न्यूज़ वायरल हो रही है, एक पेपर कटिंग वायरल हो रही है हर जगह कि यूपीएससी का कहना है कि आप यदि एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं तो आपका पहले कोरोना टेस्ट होगा और यदि आपका corona test, covid test negative आ जाता है तभी आपको इस एग्जाम में बैठने को दिया जाएगा। तो ये न्यूज़ सही है या गलत है, इस मामले में ये वीडियो है, मैं बता रहा हूँ ये पूरी की पूरी न्यूज़ फेक है, फर्जी है, इसमें कोई सत्यता नहीं है, इस ये सत्यापित न्यूज़ नहीं है। यहाँ पर आप देख लीजिए, मैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की वेबसाइट खोल के रखा हूँ। अब आप जान जाइए कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो क्या है। ये एक ऐसी इकाई है जो कि वेरीफाई करती है न्यूज़ को कि वो न्यूज़ सही है या नहीं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इकाई है। यहाँ पे आप देख लीजिए कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, P I B dot G O V dot in fact check. यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि किसी भी न्यूज़ को यदि आपको शक लगता है तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाइए, यहाँ पे आपको वो सारी की सारी न्यूज़ यहाँ पे वेरीफाई करके रखते हैं। इनका जिम्मा ही होता है कि ये इंडिया में जितनी भी न्यूज़ फेक वायरल हो रही है उनको ये लोग सत्यापित करें। यहाँ पे अलग अलग तरीके की न्यूज़ मिलेगी और हम लोग जिस न्यूज़ को खोज रहे हैं यहाँ पे आप देख लीजिए, दावा यूपीएससी द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में शामिल होने के लिए कोरोना टेस्ट नेगेटिव होना अनिवार्य है, PIBFactCheck, यह खबर फर्जी है, यूपीएससी द्वारा ऐसा कोई निर्देश नहीं दिया गया है। ये यहाँ पे देख लीजिए FakeNews, यहाँ पे इन्होंने पेपर कटिंग पूरी की पूरी दी हुई है जो न्यूज़ वायरल हो रही है। फॉन्ट से आप देख सकते हैं, आपको पता चल ही गया होगा कि ये कौन से न्यूज़पेपर की है। यहाँ पे मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ उस न्यूज़पेपर का, लेकिन आप देख लीजिए कि यहाँ पे न्यूज़पेपर वाले भी आजकल कुछ रिपोर्ट फर्जी डाल रहे हैं। आपको यदि इससे मामले में और भी जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं, वहाँ पर यदि इन्होंने कुछ कहा होता तो कोई बात होती। यहाँ पे आप देख लीजिए इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर भी इसको शेयर किया हुआ है। यहाँ पे इसकी कितनी फॉलोअर है आप देख लीजिए, आपको जेन्युइन पता चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे ये देख लीजिए कि ये जो पेपर है, अब यहाँ पे हम लोग पेपर कटिंग में देख लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है इसमें। यहाँ पे इन्होंने तो पेपर में इन्होंने ये लिखा हुआ है कि कोविड टेस्ट नेगेटिव आने पर ही दे पाएंगे परीक्षा। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा आगामी 4 अक्टूबर को है। इसमें शामिल होने के लिए COVID-19 की टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव होने की शर्त लगा दी गई है। इस बाबत यूपीएससी ने एक अधिसूचना जारी की है। इसके मुताबिक वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने इस परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किए हैं, इनकी रिपोर्ट नेगेटिव रहेगी तब ही परीक्षा में शामिल होंगे। इस निर्देश के बाद भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस समेत अन्य प्रमुख परीक्षा की सेवाओं की तैयारी करने वाले छात्र परेशान हो गए हैं। वो लोग परेशान हैं कि अब हम लोग का कोविड टेस्ट होगा, क्या होगा नहीं होगा, हम लोग एग्जाम में बैठ पाएंगे नहीं बैठ पाएंगे। अब वे तैयारी करें कि कोविड टेस्ट करवाएं, वो लोग बहुत परेशान हैं। यहाँ पे देख लीजिए एक बात इन्होंने और लिखी है, जो ये न्यूज़पेपर की मैं बता रहा हूँ, ये यूपीएससी की तरफ से कोई संज्ञान नहीं है। यहाँ पे आप देख लीजिए, परीक्षा में बड़ी संख्या में बिहार, यूपी, दिल्ली सहित अन्य छात्रों, अन्य राज्यों के छात्र हिस्सा लेते हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि परीक्षा में बैठने के लिए COVID-19 की जांच के लिए सरकार की तरफ से नामित अस्पतालों में जांच कराने को कहा गया है। जाहिर है कि जिस परीक्षार्थी की COVID-19 टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाएगी वह परीक्षा से वंचित हो जाएंगे। छात्रों का यह कहना है कि अभी अस्पतालों में कोरोना के मरीजों की जांच नहीं हो रही है, इतनी बड़ी संख्या में विद्यार्थियों की जांच कैसे हो पाएगी। सही बात है, यहाँ पे जो कोविड टेस्ट हो गए हैं, जो मरीज़ हो गए हैं, उनकी जांच नहीं हो रही, तो यूपीएससी में इतने ज़्यादा कैंडिडेट बैठते हैं, आप समझ लीजिए लाखों लाखों में कैंडिडेट बैठते हैं, तो उनकी यहाँ पे जाँच कैसे हो पाएगी। ये पूरी की पूरी न्यूज़ फेक है, फर्जी है। PIBFactCheck में ये रिपोर्ट नेगेटिव आती है। आप यहाँ पे देख लीजिए, पूरी की पूरी फर्जी है। PIBFactCheck यहाँ पे इन्होंने लिखा, यह जांचने के लिए कोई केंद्रीय सरकार से संबंधित नीति योजना तथ्य है या नहीं, ये आप इसकी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। ये बहुत ही जेन्युइन वेबसाइट है, ये सब की आपको जानकारी होनी चाहिए। यदि आप स्टूडेंट हैं, आप यदि एग्जाम एग्जाम की तैयारी करते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए, इन्होंने ट्विटर हैंडल पर भी शेयर किया हुआ था। इससे रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। यदि यूपीएससी की तरफ से ऐसी कोई न्यूज़ आती है तो मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको बता दूंगा। उसके बाद आप यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर रेगुलर विजिट करते रहिए, वहाँ पे ऐसी ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो ये बात क्लियर हो गया, कंक्लूजन यही है कि ये पूरी की पूरी न्यूज़ फेक है, इसमें कोई सत्यता नहीं है। आप यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप आराम से तैयारी करिए, कोविड टेस्ट को कराने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप पूरी अच्छी तरीके से शामिल हो सकते हैं इस एग्ज़ाम में। तो ये पूरी की पूरी न्यूज़ फर्जी है, ये सत्यापित होती है PIBFactCheck के द्वारा। आई होप वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का बटन दबा दीजिए, ताकि आने वाले समय में इससे रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो आपको यहाँ पे मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।